Heating effect of electric current. First one, हम बाइफर्केट करते हैं हर चीज़ को। यहाँ पे करेंगे इस वाले पूरे जो टाइटल है उसको चेंज करेंगे। पहली चीज़, ELECTRIC CURRENT का फ्लो होना। इस फ्लो के कारण से जो जो कंपोनेंट्स हैं उनमें क्या होना, हीट का प्रोडक्शन होना। तो ELECTRIC CURRENT के कारण हीट का प्रोडक्शन, तो हम बोलेंगे heating effect of electric current. इसके सिंपल एग्जांपल आपके घर पे बहुत सारी चीज़ होती है। जैसे आप देखना आयरन करते हैं हम, तो क्या होता है, आप वहाँ से इलेक्ट्रिक का एक वायर लगाते हो, ओके। वायर लगाने के बाद में क्या होता है, जैसे स्विच ऑन करते हो इसमें से करंट का फ्लो होता है, वो आयरन धीरे धीरे गर्म होने लगती है। अभी जो इमर्जिंग रोड होती है, आप पानी गर्म करने के लिए जो रोड यूज़ करते हो, उस रोड में क्या हो रहा है, करंट से फ्लो किया, ELECTRIC CURRENT आया, करंट ने क्या किया, उस, उस रोड को गर्म किया, रोड के साथ में जो पानी है वो पानी फिर गर्म होने लगा। तो हाँ, यहाँ हो क्या रहा है, ELECTRIC CURRENT के फ्लो के कारण से हीटिंग इफेक्ट हो रहा है, तो इसी को बोलते हैं हीटिंग इफेक्ट। सिंपल सी बात क्या लिखी हुई, डेफिनेशन लिखी है, व्हेन ELECTRIC CURRENT फ्लो। सबसे पहली बात देखिए, ELECTRIC CURRENT का फ्लो सबसे पहले होगा और वायर जो इससे कनेक्टेड वायर है वो हीट करने लगेगा। और वायर की भी क्वालिटी अच्छी होगी, जैसे नाइक्रोम वायर होता है जो HEETER में वायर होता है वो तो बहुत ही ज़्यादा हीट करता है, उससे तो इतनी हीट बनती है कि खाना बनाते हैं लोग। और इसी इफेक्ट को क्या बोलते हैं, हीटिंग इफेक्ट। पर ये किसके द्वारा हो रहा है, ये ELECTRIC CURRENT, तो इसका नाम होगा heating effect of electric current. उन्होंने कहा कि एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, ठीक है, क्या एग्जाम्पल लिया उन्होंने कहा एक इलेक्ट्रिक सर्किट कंप्लीट करते हैं। ये रहा सर्किट, ठीक है ना। इस सर्किट में करना क्या है, इस सर्किट में इस तरीके से अरेंज करना है। इस अरेंजमेंट में सिंपल सा एक लिख, काम लिखा है। देखो ये इस तरीके का सर्किट है जिसमें एक नाइक्रोम वायर लगा है। आप देखना यहाँ पर एक सेल लगा है और स्विच लगा है अभी ऑफ पोजीशन में। सबसे पहले ऑफ ही रखेंगे, आपने पहले अरेंज करेंगे। ये देखो, ये इसको बोलते हैं हम सेल, ये है स्विच इन ऑफ पोजीशन, ये एक वायर है और वायर भी किससे, नेल से जुड़ा है, नेल टू नेल से, और उसके बीच में एक स्पेशल क्वालिटी का वायर है जिसको बोलते हैं नाइक्रोम वायर। ये नाइक्रोम वायर ऐसा कुछ नहीं कि बहुत बड़ी बात है, ये आपकी जो HEETER होता है ना, खाना बनाने वाला HEETER, जैसे इस तरीके का HEETER आपने देखा होगा, इस तरीके का एलिमेंट होता है, है ना, वही नाइक्रोम वायर है। इस वायर की एक क्वालिटी होती है कि इसमें से जब करंट फ्लो होती है तो इसका रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा होता है, उस रेजिस्टेंस के कारण से जल्दी से गर्म होने लगता है, हीटिंग इफेक्ट देता है और रेड हॉट हो जाता है, हीट देता है, प्रोड्यूस करता है। इसी पे लोग खाना बना देते हैं। तो आपने इस तरीके से वायर लगाया। अब आपने क्या किया, आपने इस सर्किट को कंप्लीट करने के बाद ऑन कर दिया। जैसे ही आपने ऑन किया, इस केस में क्या होगा, ELECTRIC CURRENT का फ्लो होगा। हमेशा पॉजिटिव से नेगेटिव की तरह करंट फ्लो होता है। इसमें वायर में गया, वायर से इस नेल में गया, नेल से इस वायर में गया, यहाँ से फ्लो होता हुआ, नेल से होता हुआ, फिर बा-, नेल से इसमें गया, इसके अंदर जाके इसमें आया और ये ऑन पोजीशन है। पहले ये ऑफ पोजीशन थी, तो पॉजिटिव से नेगेटिव तरफ करंट का फ्लो हुआ। थोड़ी दस मिनट बाद आपने क्या देखा कि ये वायर जो है ना, करंट पहले आप स्विच ऑफ करेंगे, उसके बाद देखेंगे इसको छू कर छू कर देखा तो ये बहुत गर्म हो गया था। तो ये जो गर्म हुआ ना, ये हीट हीटिंग इफेक्ट हुआ, ये किसके कारण से हुआ? करंट के फ्लो। करंट का फ्लो कहाँ से आया? इलेक्ट्रिक सोर्सेज से। तो इलेक्ट्रिक सोर्सेज के करंट के फ्लो से गर्म हुआ। तो ये आपको ये शो कर रहा है कि देखो it is a what is showing, it is showing the heating effect of the electric current, है ना। ये जब तक फ्लो नहीं कर रहा था तब तक तो गर्म नहीं हुआ। जैसे आपने ऑन पोजीशन किया, इसको ऑन किया, तब ये गर्म होने लगा। तो हुआ इसी कारण से इस, तो यही शो कर रहा है कि करंट का फ्लो हुआ, गर्म होने लगा, उसके बाद में रोड रेड हॉट हुआ, ठीक है। अच्छा, और भी कोई एग्जाम्पल्स हैं? बिल्कुल है। देखो आपको ये बताते हैं इसके एग्जाम्पल्स। आपके घर में बहुत सारे APPLIANCES होते हैं, जैसे ELECTRIC HEETER, आपने मैं अभी बताया ना मैंने HEETER, जैसे ये देखो एग्जाम्पल देखिए, ये, ये एग्जाम्पल्स हैं आपके। ये HEETER हो गई है, ये आपका रूम HEETER हो गया है, इसमें भी वही नाइक्रोम वायर लगा है। ऊपर वाली एक्टिविटी का जस्ट ये क्या है, एप्लीकेशंस आपके यूजेस कैसे होंगे, तो आप यहाँ देखिएगा ये HEETER आपके घर में यूज़ होता है। यहाँ पे देखो करंट लगता है, करंट इसमें अंदर फ्लो होता है, ये रेड हॉट होता है, फिर गर्मी देता है। इसी तरीके से रूम HEETER भी यही करता है, यहाँ पे भी अंदर जो नाइक्रोम के वायर है वो गर्म होकर हीट देते हैं। आपके आयरन, इसके नीचे जो एलिमेंट लगा ना, ये आपने कभी खुला हुआ देखा हो तो ये एक एलिमेंट होता है इस तरीके का, इसके अंदर इस तरीके से नाइक्रोम का वायर लगा होगा और ये वायर ही गर्म होता है। ये भी सेम प्रिंसिपल है क्या कि heating effect of electric current. इसी तरीके से एक केटल भी आने लगी है, इसमें क्या होता है कि, अ, इसके अंदर की तरफ पानी भरते हैं और इसकी जो आउटर सरफेस और इनके बीच में एक इस तरीके से एक नाइक्रोम वायर लगा है और वही गर्म होता है, और वो गर्म होता है तो अंदर वाली चीज़ को गर्म करता है। तो ये सब चीज़ें क्या है, ये सारी चीज़ें उसी पे बेस्ड है। एक और वर्ड आपने देखा हो, इमर्जन रोड। ये क्या होती है, पानी गर्म करने की चीज़ होती है। ये रोड जो अभी यूज़ कर रहे हैं ना, वो इमर्जन रोड। तो ये सब चीज़ें आप घर पे यूज़ करते हो, HEETER, IRON, room HEETER, immersion rod, kettle, एक HAIR DRYER। आजकल एक नया चीज़ भी आने लगी है, इसको बोलते हैं HAIR DRYER। ये क्या करता है, ये हेयर को ड्राई करने का आप देखना इस तरीके का एक वो है, जैसे हमारे यहाँ जो है वो इस तरीके का है, इसके अंदर यहाँ मोटर लगी है, एक फैन लगा है यहाँ, वो फैन घूमता है, इसके बाद में यहाँ एक एलिमेंट लगा है। तो होता क्या है कि जो हम जो करंट दे रहे हैं उससे ये, ये भी चलता है और ये भी चलता है, तो इससे तो गर्मी प्रोड्यूस होती है, इस फैन से ये जो गर्म गर्म हवा बाहर आती है।
है ना। इस ये आपको हेयर को ड्राई करने के लिए यूज़ होता है। तो ये सब चीज़ें किस पे, एक ही प्रिंसिपल है, क्या है, heating effect of electric current. देखो इसमें क्या लिखा हुआ है, देखो एक कॉइल होती है उसको एलिमेंट बोलते हैं। एलिमेंट क्या हुआ फिर यहाँ पे, ये देखो ये सब चीज़ें एलिमेंट्स है इसके अंदर, ये एलिमेंट है, ये अंदर की तरफ जो गर्म हो रहा है वो एलिमेंट है, है ना। ये इलेक्ट्रिक फ्लो के कारण से रेड हॉट होगा, रेड हॉट होने के बाद में ये क्या करेगा, हीट को प्रोड्यूस करेगा। और इसी, और इस किस पे डिपेंड करता है, ये इंपॉर्टेंट बात है कि इसका मटेरियल एक स्पेसिफिक मटेरियल होता है, इसकी लेंथ जितनी लंबी होगी उसके इसमें क्या होगा, उतना ही ज़्यादा वो करंट को भी फ्लो करवाता है, और करंट का फ्लो करवाएगा उतना ही गर्म होगा, जितना उतना ही उसका बिजली का बिल भी इसी तरीके से आता है। आप देखना कि जो बहुत बड़ा HEETER होता है, HEETER का एलिमेंट जितना बड़ा होगा वो आप देखना कि उतनी ही एक तो हीट भी ज़्यादा देगा, गर्मी भी ज़्यादा होगा, इस, इस तरीके से आपको इलेक्ट्रिक का बिल भी ज़्यादा आएगा। थिकनेस ये इस पर भी डिपेंड करता है। ये आपको टेंथ में पढ़ाते हैं हम लोग, इसमें पढ़ाते हैं कि rho, rho L upon A resistance पढ़ाते हैं, वो आपको अभी नहीं पढ़ाना है, ठीक है ना। आप तो बस याद रखो मटेरियल लेंथ और थिकनेस ये पे डिपेंड करेगा, ठीक है। इसके अलावा दो तीन चीज़ें और हैं। एक है ELECTRIC FUSE, ये आपके घरों में होता है APPLIANCES। जैसे आपकी होता क्या है कि आपका यहाँ पे इलेक्ट्रिक का पोल लगा है, यहाँ से करंट का फ्लो हो गया आपके घर में, पर आपके घर में बहुत, जैसे मैंने कहा कि फ्रिज है, आपके घर में फ्रिज है, टीवी है, कुछ भी, टीवी देख लेते हैं वो जल्दी ख़राब होती है ना। टीवी को करंट चाहिए तो यहाँ से डायरेक्ट करंट नहीं आता, करंट कहाँ से आ रहा है, इसके एक मीटर लगा होता है, मीटर में एक कटआउट लगा होता है। आजकल ये हो सकता है हट गए हो, पुराने में तो था। यहाँ क्या होता है, करंट पहले मीटर को देगा, मीटर के अंदर ये जो कटआउट से ये इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पास होगी, और यहाँ पर आप देखना कि एक ऐसी चीज़ लगी होती है जिसका नाम है फ्यूज़ वायर, और ये कटआउट इस तरीके का होता है, इसके अंदर ये यहाँ पर एक फ्यूज़ वायर लगा है। करंट यहाँ से आता है, यहाँ तक तो आ गया, यहाँ से अंदर जा रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर जब ज़्यादा करंट आ जाता है तब क्या होता है, ये जो वायर है ये इतना ज़्यादा गर्म हो जाता है कि गर्म होकर मेल्ट हो जाएगा, और मेल्ट हो जाएगा तो इस केस में क्या हो जाएगा, ये जो ब्रेक हो जाएगा, ये जो वायर मेल्ट हो गया तो अब ये यहाँ पे ब्रेक हो गया। अब वो ब्रेक हो गया, इस केस में क्या होगा, ये जो करंट यहाँ से जानी थी इसके अंदर, ये अब नहीं जाएगी। क्यों नहीं जाएगी, क्योंकि यहाँ पे सर्किट ब्रेक हो गया है। इसी को बोलते हैं आप ELECTRIC FUSE। तो ये क्या चीज़ है, इन्होंने जैसे अगर ये इलेक्ट्रिसिटी यहाँ चली जाती तो ये इसको फ्यूज़ कर देती, इसके अंदर के जितने भी है APPLIANCES उसको मतलब जला देती। तो यहाँ इन्होंने सेफ्टी पर्पज से लगाया, तो ये एक सेफ्टी डिवाइस है। ELECTRIC FUSE क्या है, safety device which use in electric circuit. अब इसका पर्पज क्या है, to protect the electric equipments appliances of the home.
ऐसा क्यों होता है? क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी कब ज़्यादा आ जाए, आप इसको मैनेज करना बहुत मुश्किल काम है। कभी भी ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी आ जाए तो इसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट यही है कि अंदर के से पहले ही एक ब्रेकडाउन करने वाली एक डिवाइस लगाई है, और वो भी डिवाइस किस पे डिपेंड करेगी, वो हीटिंग इफेक्ट पे। ये करंट यहाँ तक तो आ गया, पर यहाँ से कैसे जाएगा? ये बोले कि यहाँ से जाने के लिए तो अब क्या होगा, एक वायर लगा दिया। ये ये जो वायर है ये क्या कह रहा है, ये वायर क्या कह रहा है कि ये वायर कह रहा है कि इलेक्ट्रिसिटी जो हो रही है ये यहाँ से जो आ रही है, इसी को उन्होंने क्या किया, ये ये वायर मेल्टिंग इतना जल्दी है इसका, उसके लिए इसका रेजिस्टेंस बढ़ाना पड़ेगा। रेजिस्टेंस बढ़ेगा, जल्दी हीटिंग बढ़ेगी, हीट होकर जल्दी मेल्ट होगा, मेल्ट होने के बाद में सर्किट ब्रेक करेगा। तो इसकी क्वालिटी यही होती है, रेजिस्टेंस ज़्यादा होता है, जल्दी गर्म होता है और मेल्ट भी जल्दी होता है। अब आप बोलोगे सर ये तो तीन चार सात दिन में ही हो जाता है, कोई बात नहीं, अगर ये नहीं मेल्ट होता तो आपके अंदर की जितनी भी APPLIANCES है वो जल जाते हैं। तो ये तो और अच्छी बात है कि सेफ्टी डिवाइस है, है ना। और इससे इसी जैसे होता क्या है, जैसे यहाँ पे आया, यहाँ से गया, तो इसके बीच में केवल ये मेल्ट इतना सा तो वायर मेल्ट हुआ है, और ये कोई खास महँगा भी नहीं आता है, बहुत सस्ता आता है। लेकिन इसने क्या किया, मान लीजिए आपके बीस हज़ार की टीवी है, है ना, यहाँ से करंट इसमें जा रहा है, तो आपकी बीस हज़ार की चीज़ को बचाने के लिए तो बहुत सस्ता है, ट्वेंटी रुपीज़ में आ जाता है। अच्छा, कुछ APPLIANCES में अंदर की तरफ इस तरीके के फ्यूज वायर भी लगे होंगे। आप देखना कि जैसे एक स्टेबलाइजर है, उसके पीछे देखिएगा ये ये इस तरीके का आपको निकलेगा, ये भी फ्यूज़ है। वहाँ भी ऐसा क्या हो रहा है कि मान लो ये स्टेबलाइजर है, इसमें क्या होता है, यहाँ पे लगा है तो ये क्या चीज़ है, यहाँ तक करंट आई, इसके बाद में इसमें अंदर जा रही है, तो अगर तेज आई ये करंट तो ये अंदर ही मेल्ट हो जाएगा, मेल्ट हो जाएगा तो इसमें करंट नहीं जाएगी, करंट नहीं जाएगी तो क्या होगा, ये जो तेज मतलब इलेक्ट्रिसिटी के कारण से जो जलना था ये अब उस केस में अब नहीं जल रहा क्योंकि यहाँ पे ब्रेकिंग हो गई। तो ये फ्यूज वायर आता दस रुपये का ही है, लेकिन ये काम बहुत करता है। अब इसकी जगह आजकल एक नए आने लगे, MCB बोलते हैं उसको, वो आपकी बुक में साफ साफ लिखा है, मैं बताता हूँ उसमें क्या लिखा है, ठीक है। यहाँ देखिए वो वो टॉपिक जो आपकी बुक में लिखा है, heating effect of electric current. यहाँ पे वही चीज़ लिखी है, ELECTRIC CURRENT के कारण हीटिंग। ये पहले आपने एग्जाम्पल करके इसमें देखो HEETER, ये ऐसा HEETER होता है, इसमें अंदर जो होता है ये एलिमेंट होता है और यही गर्म होता है। इसी तरीके से प्रेस का एलिमेंट जो उसमें नहीं था ये ये था, इसमें नाइक्रोम वायर लगा है। ये देखो करंट यहाँ से फ्लो होके यहाँ तक आता है, ये करंट आया, इसके बाद में ये क्या होता है, ये इसमें से फ्लो होता है, ये नाइक्रोम की वायरिंग है, इसके अंदर से फ्लो होके इधर से जाएगा करंट, फिर यूँ जाएगा, फिर यूँ आएगा, फिर बाद में यहाँ से निकलेगा। तो मान लो ये पॉजिटिव तो ये नेगेटिव टर्मिनल। इसके बाद में ये इसका रेजिस्टेंस ज़्यादा होता है तो ये गर्म होता है। ये जब गर्म होगा तो इसके साथ में आप देखना नीचे की तरफ एक प्लेट लगी होती है, वो वाली, किसकी, वो लोहे की प्लेट होती है वो गर्म होती है, उससे आपके कपड़ों की आयरन का काम होता है, ठीक है ना। तो ELECTRIC IRON में ये हीटिंग इफेक्ट ही है। बल्ब में ये देखो फिलामेंट, आप देखना कि इसके अंदर जब गर्म करंट का फ्लो होगा तभी आप देखना कि ये गर्म होगा। ये भी कैसा होता है, इसका वायर इस तरीके का होता है और इसमें बहुत क्वालिटी जो होती है वो इसमें रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा होता है। उस केस में रेड हॉट हो जाता है, इतना गर्म हो जाता है कि इसकी गर्मी को हटाने के लिए यहाँ पे नॉन रिएक्टिव गैसेज को भरना होता है, नियॉन, आर्गन, इस तरीके से, हीलियम, है ना। ये, ये भी वो हीटिंग इफेक्ट ही है और हीट होकर ही ये रेड हॉट होता है तभी वो ग्लो करता है। तो मतलब हीटिंग नहीं होती इफेक्ट तो ये तो कुछ काम ही नहीं आता है। ये CFL वगैरह, ट्यूबलाइट, बल्ब, ये सारी इसी पे डिपेंडेंट है। CFL का आपको क्वेश्चन वो पूछा जाता है कि इसका नेम बताइए, तो आपको ये नेम याद रखना है। कॉम्पैक्ट मतलब छोटा कर दिया गया है। फ्लोरोसेंट इसका मतलब है कि इसमें लाइटिंग का वर्क है, ये लाइट प्रोड्यूस करता है। लैम्प, इसके लिए लैम्प, लैम्प तो बल्ब और लैम्प वो डिवाइसेस का नेम है, पर ये कॉम्पैक्ट कर दिया गया है और फ्लोरोसेंट है, है ना। और ये आपको CFL का नेम याद होना चाहिए। फ्यूज वायर बहुत इंपॉर्टेंट है, ये इस तरीके से इसको बोलते हैं कटआउट, आपके पुराने घरों में ज़रूर लगा होगा ये। इसके बारे में मैंने आपको डिटेल में बता ही दिया है कि ये है वायर जो कि मेल्ट होता है। करंट जैसे यहाँ करंट क्या होता है, ये, ये इनमें आता है, इनमें से अपनी उसमें जाता है घरों में, पर इसके बीच में ये लगा होता है। ये आपको, ये भी आपको दिखेंगे टीवी, फ्रिज, स्टेबलाइजर सब में। इसका एक और एक सब्सटीट्यूट आ गया, इसका नाम है MCB। ये देखो MCB का मतलब होता है मिनिएचर सर्किट ब्रेक। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ आपको याद हो जानी चाहिए। कैसे है, पहली बात तो इसका नाम, ये देखो ये MCB, miniature, miniature का मतलब इतना छोटा कर दिया है। आपके घरों में अक्सर देखना वहाँ पे होगा। सर्किट को ब्रेक करने का काम है इसका, तो नाम ही उसी तरीके से रख दिया गया, मिनिएचर मतलब छोटा, सर्किट मतलब सर्किट वो आपको बताया है, बल्ब से लेकर करंट से लेकर APPLIANCES से स्विच से लेकर जो बनता है उसको ब्रेक करने का काम करता है। तो ये होता क्या है कि इसके अंदर क्या होता है, इस तरीके का एक हीटिंग इफेक्ट का एलिमेंट लगा होता है। कहाँ लगा होगा, इसके अंदर। तो करंट क्या होता है, यहाँ आ रहा है, यहाँ से वापस घरों में जा रहा है। इसके बीच में एक एलिमेंट है जो कि जैसे मान लो ये ऊपर की तरफ होता है, ये इस केस में क्या होगा, ये इसको बोलते हैं ऑन पोजीशन। जैसे ही इसमें से ज़्यादा करंट आई तो अंदर का जो एलिमेंट गर्म होता है, गर्म होता है तो आप देखना ये जो सर्किट है ये इस तरीके से आ जाएगा, नीचे गिर जाएगा, मतलब ये अपने आप गिरता है, इसमें कोई वो नहीं है। अब आपने क्या होगा, वो हीट करने के कारण से ऐसा हुआ, अगर ऐसा नहीं होगा तो करंट आगे फ्लो कर जाएगा, तब तो APPLIANCES जल जाएंगे। अब इसके बाद में क्या होगा, जैसे करंट का जो जिस कारण से प्रॉब्लम आ रही थी वो आपने वहाँ से प्रॉब्लम हटा दी, इसके बाद आप इसको फिर से जैसे अप करोगे, इस तरीके से अप करोगे, ये ऑन पोजीशन हो जाएगी। तो अभी किस पोजीशन में है ये? ऑफ पोजीशन में। क्यों हुआ? क्योंकि ज़्यादा करंट आया, उसने हीट किया, हीट करने के बाद में उसने सर्किट को गिरा दिया, तो ब्रेक कर दिया। तो ये सर्किट को ब्रेक करने वाली सेफ डिवाइस है। आजकल सभी जगह, आपके स्कूल में भी देखना काफ़ी जगह मिलेगी ये। जैसे मतलब हमें हमारे घर पे भी ये देखिए, ये वाली चीज़ है, ये देखिए, ये पिक में दिख रही होगी, ये सब चीज़ें क्या है, ये ये सर्किट ब्रेकिंग वाली है, अपने आप गिर जाती है, ठीक है ना। ओके, इस तरीके से आपको ये देखनी है और ये ये इम्पोर्टेंट है आपके घर में। अगर ये नहीं होगा तो सारी जो सर्किट है वो सब ब्रेक हो जाएगा।